तीन input ka जो है circuit diagram और truth table निकालेंगे। तो चलिए कैसे निकालते हैं, तो मैंने आपको फार्मूला बताया था। फार्मूला हमारा होता है टू के पावर एन। एन क्या है? नंबर ऑफ input है, नंबर ऑफ input, ठीक है। अभी तीन input है तो हम कैसे जानेंगे कितने कॉलम बनाएंगे, रो बनाएंगे। तो टू के पावर अगर हम तीन रखेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ होगा। तो इसके पहले हमें circuit diagram बनानी होगी। circuit diagram के बाद हम truth table से वेरीफाई करेंगे कि हमारा ये सही है या नहीं सही है। तो चलिए चेक करते हैं। तो पहले सबसे पहले circuit diagram बनाएंगे और or gate का मैंने आपको बताया कि ये पैरेलल में स्विच जुड़ेंगे। जोड़ने के बाद हम यहाँ से निकाल देंगे और यहाँ एक लैंप लगा देंगे और यहाँ इसको सप्लाई दे देंगे, यहाँ प्लस माइनस, ठीक है। ये लैंप हो गया, ये switch one, switch two, switch three, okay. अब हमारा क्या बनेगा, truth table. तो truth table, truth table कैसे बनेगा देखिए। तो truth table बनाने के लिए कितने कॉलम बन, रो बनाने होंगे। सबसे पहले हमें कॉलम बनाना होगा, तो एक दो तीन है, देखिए एक दो तीन, तो तीन हम कॉलम बनाएंगे, एक दो तीन, ठीक है। अब हमें कितने बनाने पड़ेंगे रो, आठ। एक इसको छोड़ करके एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, एक ऊपर बना लेते हैं सात और ये नीचे आठ। का आधा कितना होता है, चार। तो सबसे पहले हम जीरो को भरेंगे, चार जीरो भरेंगे, उसके बाद चार वन भरेंगे। सभी कॉलम में, सभी हमारा रो जो है भर गया, चार जीरो और चार वन। सबसे पहले हम जीरो को ही भरेंगे, उसके बाद चार वन को भरेंगे। और आपको पता है कि जीरो का मतलब मैंने आपको बताया था ये ऑफ स्थिति होती है, और वन का मतलब क्या होता है, ऑन होता है। ये आपको क्लियर होना चाहिए। और जो gate का जो नियम दिया था वो ब्रूमियन एक्सप्रेशन ने दिया था और उसी के आधार पर ये सारी चीज़ें बनाई जाती है। तो चार इन चार जीरो है, तो अब हम बी जो है कॉलम में कैसे भरेंगे। तो बी कॉलम में भरने के लिए हमारा क्या होता है, जब चार जीरो है तो चार जीरो का आधा कितना होता है, दो जीरो, और चार वन का आधा दो वन, ठीक है। अब इस प्रक्रिया को कब तक भरेंगे, इस प्रक्रिया को तब तक भरेंगे जब तक ये पूरा ना हो जाए। तो चलिए देखते हैं, डबल जीरो फिर डबल वन, ओके।
अब देखते हैं इसी वाले में कैसे भरेंगे। जब हम अब देखिए डबल जीरो है तो डबल जीरो का आधा कितना होता है, एक जीरो, डबल वन का आधा एक वन। अब ये प्रक्रिया कब तक भरेंगे, जब तक ये पूरा ना हो जाए, तो ये हम भर देंगे। भरने के बाद अब हम आते हैं आउटपुट में। तो देखिए पहला input, दूसरा input और तीसरा, तीनों में जीरो है। तो पहला input, दूसरा input और तीसरा, तीनों में जो है हमारा ऑफ स्थिति है। तो अगर हमारी यहाँ सप्लाई ऑन हुई तो हमारी सप्लाई कहीं इधर नहीं गई, इधर से तो जा रहा है मगर ये पूरा सर्किट क्लोज नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा तो ये हमारा लैंप ग्लो नहीं करेगा। और जब लैंप नहीं ग्लो करता है तो क्या होगा, जीरो हो जाएगा आउटपुट। इसके बाद दोनों में देखिए ऑफ स्थिति है, दो input ऑफ स्थिति है, मगर पहला जो तीसरा जो input है वो ऑन स्थिति है, यानी तो दो में तो सप्लाई नहीं जाएगा, मगर ये यहाँ से होकर के ये सप्लाई जा रही है। जैसे ही यहाँ से जाएगा तो क्या होगा, लैंप हमारा जलने लगेगा। जैसे ही लैंप जलेगा, ग्लो करेगा, तो यह हमारा आउटपुट क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो देखिए पहला में ऑफ स्थिति, दूसरा में ऑन स्थिति, तीसरा में ऑफ स्थिति। तो इसमें क्या होगा, किसी एक में भी अगर ऑन है तो हमारा लैंप ग्लो करेगा, इसका मतलब वन आएगा। ठीक है, अब देखिए एक में ऑफ है, दो में ऑन है, तो इसका मतलब ऑन होगा, लैंप ग्लो करेगा। पहला में ऑन है मतलब यहाँ ऑन है और दो में ऑफ है, तो इसका मतलब ये भी जाएगा और लैंप ग्लो करेगा। यहाँ ऑन है, यहाँ ऑफ है, बीच वाला ऑफ है, नीचे ऑन है, तो देखिए यहाँ से भी सप्लाई होके जा रहा है, यहाँ से भी सप्लाई होके जा रहा है, इसका मतलब लैंप ग्लो करेगा, जलेगा, वन आएगा। दोनों में ऑन है, तीसरा में ऑफ है, तब भी लैंप ग्लो करेगा। और तीनों में ऑन है, इसका मतलब लैंप जलेगा, ग्लो करेगा, यानी आउटपुट हमारा वन प्राप्त होगा। तो ये रहा हमारा तीन input का truth table and circuit diagram. Next हम बताएंगे चार input का truth table and circuit diagram.